लेते रहेंगे। तो पंजाब में आगामी विधानसभा चुनाव को देखते हुए चन्नी सरकार की ओर से लगातार तोहफों की बरसात की जा रही है।
इस बार मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ने नए साल के तोहफे के तौर पर आंगनबाड़ी वर्कर्स को सेहत बीमा की सौगात दी है। दरअसल सीएम चन्नी ने आज घोषणा की है कि पंजाब के आंगनवाड़ी वर्कर्स को 2500 रुपए महीना मिलेगा।
इसके साथ ही आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का 5 लाख का सेहत बीमा भी सरकार की ओर से कराया जाएगा। वहीं इससे पहले चन्नी सरकार ने किसानों को भी कर्ज माफी का तोहफा दिया था।
दरअसल चन्नी सरकार ने किसानों के दो लाख तक का कर्जा माफ करने की घोषणा की थी। सरकार के इस फैसले से लगभग दो लाख परिवारों को राहत मिली है।
आपको बता दें कि किसानों का कर्ज माफ करने के लिए सरकार द्वारा 1200 करोड़ रुपए की धनराशि जारी की जाएगी। इससे 5 एकड़ तक के जमीन मालिकों को 2 लाख तक कर्ज जो है उनके पूरे माफ किए जाएंगे। तो अनिल हमारे संवाददाता ज्यादा जानकारी के साथ सीधे हमारे साथ जुड़ रहे हैं। अनिल, एक बार फिर से तोहफों की बरसात पंजाब में चुनावी मौसम में हुई है। इस बार आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को सेहत बीमा का तोहफा चन्नी सरकार ने दिया, क्या कुछ अपडेट आपके पास?
आ, बिल्कुल, देखिए एक बड़ी राहत यहाँ पर ज़रूर इसे कहा जाएगा, क्योंकि पिछले लंबे समय से प्रदेश भर की चौंसठ हजार के करीब आशा वर्कर और आंगनवाड़ी वर्कर्स जो हैं वो लगातार धरना प्रदर्शन कर रही थी। आज मुख्यमंत्री की तरफ से घोषणा की गई है, आशा वर्कर्स जो हैं उनका मानदेय जो है वो बढ़ाया गया है, पच्चीस सौ कर दिया गया बढ़ाकर। वहीं आंगनवाड़ी वर्कर्स का मानदेय भी बढ़ाया गया है, बाईस सौ से बढ़ाकर तीन हजार रुपये कर दिया गया है। पाँच लाख तक का कैशलेस जो हेल्थ बीमा जो है उसकी घोषणा मुख्यमंत्री की तरफ से की गई है। ये जो घोषणाएं हैं, दोनों ही घोषणाएं ये आशा वर्कर्स के लिए भी हैं। बाईस हजार के करीब आशा वर्कर्स हैं पंजाब में और साढ़े बयालीस हजार के करीब जो हैं आंगनवाड़ी वर्कर्स हैं। इन दोनों ही आशा वर्कर और आंगनवाड़ी वर्कर्स को ये लाभ जो है वो सरकार के इस घोषणा का लाभ मिलेगा। वहीं मातृत्व अवकाश जिस तरीके से सरकारी कार्यालयों में काम करने वाली जो सरकारी कर्मचारी हैं, महिला कर्मचारी, उन्हें जो लाभ दिया जाता है मातृत्व अवकाश का, वो अब आंगनवाड़ी वर्कर्स और आशा वर्कर्स के लिए भी सरकार की तरफ से घोषणा मुख्यमंत्री की तरफ से आज कर दी गई है।
जी।
तो ये बड़े ऐलान जो है वो मुख्यमंत्री की तरफ से किए गए हैं और इस ऐलान के बाद एक बड़ी राहत करीब साढ़े चौसठ हजार के करीब आशा वर्कर और आंगनवाड़ी वर्कर्स के लिए ये जरूर है। और इससे पहले भी कल मुख्यमंत्री जो हैं चरणजीत सिंह चन्नी, उनकी तरफ से महिलाओं के लिए एक बड़ी घोषणा की गई थी, बस में फ्री सफर की घोषणा की गई थी। आज स्टूडेंट्स के लिए कल ही मुख्यमंत्री की तरफ से पासेस।
ठीक है, तो कहीं ना कहीं लगातार जो है मुख्यमंत्री की तरफ से आ, आ, तमाम चीजों का ऐलान किया जा रहा है और कहीं ना कहीं ये चुनावी मौसम में कोशिश है कि वोटर्स को ज्यादा से ज्यादा लुभाया जा सके। फिलहाल रुक रहे कुछ देर के लिए, लेकिन khabar fast पर खबरें लगातार जारी है।